हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Unlock GS Academy के एक नए इनिशिएटिव PRELIMS का ब्रह्मास्त्र सीरीज में, जिसमें हम चर्चा करेंगे 2013 से लेकर 2022 तक के बीच में पिछले 10 वर्षों में आए UPSC PRELIMS examination के क्वेश्चंस के बारे में। आज SESSION 5 है हमारा। इसमें हम चर्चा करेंगे क्वेश्चंस की अप्रोच की, एग्जामिनर्स की क्या एक्सपेक्टेशन होती है उन क्वेश्चंस के पीछे, साथ ही क्या रैशनल है उन क्वेश्चन के पीछे। और इसमें हम डायरेक्टली इनडायरेक्टली SESSION के खत्म होते होते 1500 से अधिक जीएस टॉपिक्स पर डिस्कशन करेंगे। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं आज के SESSION की। क्वेश्चन नंबर 41 है। इससे पहले क्वेश्चन हम पिछले SESSION में करा चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 41 है कि बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में। The balance of payments of a country is a systemic record of, किसी देश का भुगतान संतुलन किसका व्यवस्थित अभिलेख है। पहले हम बैलेंस पेमेंट एक बार देख लेते हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होता है। भुगतान संतुलन की अगर हम बात करें बैलेंस ऑफ पेमेंट, तो ये transaction in goods and services and assets होती हैं। गुड्स, सर्विसेज, एसेट्स, परिसंपत्ति, सेवाएँ, गुड्स, इनमें किसी कंट्री के रेजिडेंट्स का, रेजिडेंट्स ऑफ ए कंट्री, निवासियों का रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ एक जो systemic record specific time period के लिए रखा जाता है। स्पेसिफिक टाइम पीरियड यूजुअली एक साल के लिए रखा जाता है। वो इस एक साल के अंदर कैलकुलेशन की जाती है किसी देश के रेजिडेंट्स का किसी रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ गुड्स, सर्विस और एसेट्स का जो ट्रांजेक्शन है वो कैसा है, उसको देख के बैलेंस ऑफ पेमेंट निकाला जाता है। और ये ट्रेड सरप्लस हो सकता है, डेफिसिट हो सकता है, सरप्लस और deficit. Balance of payment account में चार चीजें देखी जाती हैं। एक होता है करंट अकाउंट, जिसमें विजिबल्स और इनविजिबल्स देख गुड्स को देखा जाता है। विजिबल्स ट्रेड, जिसमें गुड्स आ गई, इनविजिबल्स, इनविजिबल्स में आ गया सर्विसेज, इनकम ट्रांसफर्स। दूसरा है कैपिटल अकाउंट, जिसमें देखा जाता है प्राइवेट एंड पब्लिक इन्वेस्टमेंट, निवेश। साथ ही देखा जाता है एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग्स, ईसीबीज, और FDI, foreign direct investment, foreign portfolio investment, FPI। तीसरा होता है errors and omissions, errors and omission. Errors और ओमिशन में एक्चुअली ये एक्यूरेट रिकॉर्ड होता है, ट्रांजैक्शन का कोई रिकॉर्ड नहीं होता है, किस तरह की कोई एरर्स होती है उनको एरर्स और ओमिशन में डाला जाता है। और एक होता है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। इस तरह से बैलेंस ऑफ पेमेंट निकाला जाता है, जो कि सरप्लस भी हो सकता है, डेफिसिट भी हो सकता है। ये क्वेश्चन पूछा गया था क्योंकि मार्च 30 2022 का अगर हम देखें तो इंडिया का जो बैलेंस ऑफ पेमेंट था वो रेड में चला गया था लोअर फंड इनफ्लो की वजह से, और ये पहली बार नेगेटिव हुआ था 3 साल में 2012 में, क्योंकि इससे पहले जो हुआ था 2008 में हुआ था जब लेहमन क्राइसिस हुआ था यूएसए में, और पूरी दुनिया में मंदी की संभावना शुरू हुई थी। तो उसके बाद पहली बार 2008 के बाद पहली बार 2012 में इंडिया का जो बैलेंस ऑफ पेमेंट था ये नेगेटिव गया था, इसलिए ये क्वेश्चन पूछा गया बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में। इसका जो सही आंसर है, अगर अभी हमने बैलेंस पेमेंट पढ़ा था तो इसका जो सही आंसर निकल के आता है वह है answer one, all import and export transaction of a country during a given period of time normally a year. किसी निर्धारित समय के दौरान सामान्यतः एक वर्ष में किसी देश का समस्त आयात और निर्यात का लेन देन। दूसरा स्टेटमेंट देखें, किसी वर्ष में एक देश द्वारा निर्यात की गई वस्तु है, ये नहीं होगा। एक देश की सरकार दूसरे देश की सरकार, ये एक देश की सरकार दूसरे देश की सरकार के बीच में नहीं होता, ये एक देश के रेजिडेंट और पूरे रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ में होता है, और एक देश से दूसरे देश को पूंजी संचालन, ये भी नहीं होगा। इसका सही जो आंसर है, बेस्ट ऑप्शन जो है वो है ए, किसी निर्धारित समय के दौरान एक वर्ष में किसी देश का समस्त आयात और निर्यात का लेन देन, all important export transaction. Next question है क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से कौन से मामलों में भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को नियंत्रित करता है? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। परिसंपत्तियों की तरलता, लिक्विडिटी ऑफ एसेट्स, दूसरा है शाखा विस्तार, ब्रांच एक्सपेंशन, बैंकों का विलय, मर्जर ऑफ बैंक्स, और बाइंडिंग ऑफ बैंक्स, बैंकों का समापन, बैंकों का बाइंडिंग अप करना। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। चार ऑप्शन दिए गए हैं, one four two three four, one two three, one two three four. RBI जो होता है, आरबीआई रेगुलेटर्स ऑफ बैंक्स कहलाया जाता है, रेगुलेटर्स ऑफ बैंक्स। और इसमें आरबीआई का काम होता है कि जो बैंकिंग ऑपरेशंस हैं, किस तरह से बैंकिंग ऑपरेशंस काम करेंगे, उनके पैरामीटर तय करना, क्या पैरामीटर रखे जाएँगे, लाइसेंस इश्यू करना बैंक को, साथ ही उनकी लिक्विडिटी एसेट्स देखना, उसके अलावा बैंक के मर्जर्स को लेके बैंक मर्जर्स और ब्रांच एक्सपेंशन, कितनी ब्रांच एक्सपेंड होंगी, किस एरिया में होंगी, शहरों में कितनी होंगी, गांवों में कितनी होंगी, ये देखा जाता है। बैंक मर्जर का जो ये प्रोविजन था ये पहले कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के पास था, लेकिन बाद में 2012 में जो अमेंडमेंट बिल आया उसके बाद इसमें आरबीआई को भी डाला गया, आरबीआई को भी पावर दी गई वो बैंक मर्जर्स को देख सके, और बाइंडिंग अप का काम भी, बैंकों का जो बाइंडिंग अप होता है उसका काम भी आरबीआई देखता है। तो इस तरह जो इसका आंसर होगा वो निकल के आएगा liquidity of asset, branch expansion, बैंकों का विलय और बैंकों का समापन, चारों चीज। इसका जो आंसर होगा डी होगा। आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी भी बनाता है आरबीआई की तरफ से, जिसमें मॉनेटरी पॉलिसी बनाई जाती है। प्राइस स्टेबिलिटी का काम भी आरबीआई करता है। आरबीआई काम करता है फिर फॉरेक्स को मैनेज करने का, फॉरेन एक्सचेंज को मैनेज करने का, फॉरेक्स को, करेंसी को इश्यू भी करता है आरबीआई। साथ ही करेंसी की क्वालिटी, करेंसी का डिस्ट्रक्शन, उसका एक्सचेंज, कोई करेंसी काम नहीं आ रही उसका डिस्ट्रक्शन करने का काम भी आरबीआई का है।
ये सारे काम आरबीआई करता है। ये क्वेश्चन पूछा गया था क्योंकि बैंकिंग लॉज अमेंडमेंट बिल 2012 आया था, जिसमें कई अधिक पावर दी गई थी आरबीआई को, जिसमें एक पावर तो मर्जर वाली थी, एक पावर थी बैंक के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, इनको सुपरसीड करने की, जो कि पहले छः महीने तक थी, फिर बारह महीने कर दी गई, ताकि इनको सुपरसीड करके अगर बैंक सही तरीके से काम नहीं कर रहा तो आरबीआई वो सुपरसीड कर सकता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को। इस तरह कई पावर दी गई थी इस बिल में, इस वजह से ये क्वेश्चन पूछा गया था आरबीआई की पावर्स को लेकर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 43, बैंक दर में वृद्धि सामान्यतः इस बात का संकेत है कि an increase in the bank rate generally indicates that the, अब बैंक रेट में इंक्रीज होगा तो क्या होगा, ये ऑप्शंस पढ़ने पहले एक बार हम देख लेते हैं बैंक रेट क्या होता है। बैंक रेट की अगर हम बात करें, बैंक रेट आरबीआई क्या करता है, आरबीआई कॉमर्शियल बैंक्स को, जो कॉमर्शियल बैंक्स है इनको लोन देता है, पैसा देता है मनी, और किस पे देता है, विदाउट कोलेट्रल, बिना किसी कोलेट्रल के, बिना किसी, जिसको कहते हैं गिरवी रखे कोई चीज, विदाउट कोलेट्रल। और ये जो विदाउट कोलेट्रल आरबीआई मनी देता है कोऑपरेटिव कॉमर्शियल बैंक को, ये बैंक रेट इसको बोलते हैं, इस जिस दर पे देता है उसको बैंक रेट बोला जाता है। और ये स्टैंडर्ड रेट होती है, एक स्टैंडर्ड रेट होती है जिस पे ये आरबीआई देता है, जिस पे आरबीआई बाई करता है, डिस्काउंटेड बिल देता है, डिस्काउंटेड बिल्स देता है, और अदर इंस्ट्रूमेंट भी इसमें लगता है। बैंक रेट की अगर हम बात करें, अगर बैंक रेट आरबीआई बढ़ाता है, मान लीजिए आरबीआई किसी बैंक को सौ रुपये देता है और पाँच परसेंट की बैंक रेट लेता है, मतलब सौ में से पाँच रुपये, मतलब पचानवे रुपये ही आरबीआई उसको देगा। बैंक क्या करेगा आगे इसको, बैंक इसको किसी ग्राहक को लोन के रूप में देगा और बैंक उससे चार्ज करेगा मान लीजिए दस परसेंट, तो सौ रुपये पे बैंक को दस परसेंट मिलेंगे, मतलब बैंक नब्बे रुपये ही देगा। तो सौ रुपये में से पाँच रुपये बैंक ने ऑलरेडी आरबीआई को दे दिया है पाँच परसेंट ब्याज का, और ग्राहक से जो कंज्यूमर है उससे पाँच रुपये एक्स्ट्रा लिए हैं बैंक ने, क्योंकि दस परसेंट पे दिया उसको, तो बैंक को जो पाँच रुपये प्रॉफिट मिलता है पाँच परसेंट का, ये पाँच रुपये इसको बैंक यूज करता है अपने ऑपरेशंस में, सैलरी में, अपने प्रॉफिट में, ये सारी चीज़ें जोड़ ली जाती है। लेकिन अगर आरबीआई बोल दे नेक्स्ट डे कि हम पाँच परसेंट जो ब्याज लेते हैं पाँच परसेंट नहीं लेके अब हम लेंगे आठ परसेंट सौ पे, तो बैंक को क्या करना पड़ेगा, बैंक को ग्राहकों के लिए भी जो ब्याज है, इंटरेस्ट रेट है, जो कि अभी बैंक दस परसेंट ले रहा था, उसको बढ़ाना पड़ेगा। अगर यह तीन रुपये बढ़ाए तो मान लीजिए बैंक भी तीन रुपये बढ़ा देता, तेरह परसेंट कर देता है उसको। तो जब ग्राहक है उसको मिलेगा eighty seven rupees only, bank के पास वही पाँच परसेंट जाएगा, आरबीआई का आठ परसेंट हो गया। अब जब जो की चीज़ टेन परसेंट में मिल रही थी अब थर्टीन परसेंट में मिलेगी ग्राहकों को, तो ग्राहक क्या करेंगे, कंज्यूमर से एक्चुअली होम लोन लेने से कतराएँगे और एक तरह से बोरो करना जो होगा वो डिफिकल्ट हो जाएगा, मनी का सर्कुलेशन है वो काफ़ी कम हो जाएगा। और मनी का सर्कुलेशन कम होने का मतलब है, जब मनी का सर्कुलेशन कम होगा, क्योंकि बैंक रेट अगर बढ़ता है, इंक्रीज होता है, तो मनी का ग्राहकों को लोन लेना, मनी बोरो करना मनी बोरो मुश्किल होगा, और मुश्किल होता है तो मनी का सर्कुलेशन कम हो जाएगा। मनी सर्कुलेशन कम होने का मतलब होता है tight money policy. Tight money, कि आरबीआई किसी ना किसी तरीके से टाइट मनी पॉलिसी फॉलो कर रहा है। Market rate of interest is likely to fall, बिल्कुल नहीं। Central bank is no longer making loans to commercial banks, ऐसा भी नहीं है। Central bank is following an easy money policy, easy money policy में तो ज्यादा पैसा डाला जाता है, उसमें बैंक रेट कम करेगा RBI. Central bank is following a tight money policy, केंद्रीय बैंक महँगी मुद्रा नीति का अनुसरण कर रहा है। इसका जो सही आंसर है वो है डी, क्योंकि टाइट मनी पॉलिसी में यही होगा कि बैंक किसी ना किसी तरीके से मनी को टाइट करने की कोशिश करेगा। अगर ये इजी मनी पॉलिसी होता है, बैंक रेट को अगर आरबीआई कम करता है, डिक्रीज करता है, तो ये होगा इजी मनी पॉलिसी। तो अभी जो इसका आंसर है वो है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, डेफिसिट फाइनेंसिंग के लिए भारत में घाटे की वित्त व्यवस्था किसके लिए संसाधनों को बढ़ाने के लिए उपयोग की जाती है? In India deficit financing is used for raising resources for, चार ऑप्शन दिए हैं, economic development, redemption of public debt, adjusting the balance of payment और for the reducing the foreign debt, विदेशी ऋण को कम करने के लिए। डेफिसिट फाइनेंसिंग की अगर हम बात करें, डेफिसिट फाइनेंसिंग तो जनरली क्या होता है, जब सरकारों के पास एक्सपेंडिचर अधिक होता है, क्योंकि ये वेलफेयर स्टेट का बहुत बड़ा फिनोमेना, फिनोमेना है, कल्याणकारी राज्य का डेफिसिट फाइनेंसिंग, क्योंकि सरकार को वेलफेयर स्टेट के लिए खर्च तो करना ही पड़ता है, अधिक खर्च करना पड़ता है। और कई बार क्या होता है, अगर इफ इनकम कम है सरकार की, टैक्सेस से या किसी भी तरीके से इनकम कम है, लेकिन सरकार को वेलफेयर स्टेट को पूरा करने के लिए एक्सपेंडिचर करना ही पड़ेगा, तो ये जो मिसमैच होता है इनकम कम और एक्सपेंडिचर ज़्यादा के बीच में, इसको ही बोला जाता है डेफिसिट फाइनेंसिंग। इसको फाइनेंस करने के लिए पहले जो डेफिसिट फाइनेंसिंग होती थी, फाइनेंशियल बजट का डेफिसिट होता था, इसको फाइनेंस किया जाता था आरबीआई के द्वारा। और किस तरह से किया जाता था, 1997 तक ये प्रचलन था हमारे भारत देश में कि इसको करेंसी को प्रिंट कर लिया जाता था, नई करेंसी प्रिंट की जाती थी मनी में, क्योंकि उस समय देखा जाए तो सेविंग जो रेशियो था, सेविंग रेशियो वो काफ़ी कम था। साथ ही जो एक्सपोर्ट है भारत का वो काफ़ी कम था, रेवेन्यू जो गवर्नमेंट का रेवेन्यू है, रेवेन्यू ऑफ गवर्नमेंट, ये काफ़ी कम था, और साथ ही जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट या एड के रूप में पैसा आता था वो काफ़ी कम था। एसएमएस जो एक ऑप्शन बचता था वो था करेंसी प्रिंट करने का, कि करेंसी प्रिंट कर ली जाए और फाइनेंस किया जाए इस डेफिसिट को। लेकिन इसमें एक समस्या थी करेंसी प्रिंट करने में कि करेंसी सर्कुलेशन, मनी सर्कुलेशन बढ़ जाता है मार्केट में, मनी सर्कुलेशन बढ़ जाएगा मार्केट में, और मनी सर्कुलेशन बढ़ जाएगा तो फाइनली क्या होगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगा।
महँगाई बढ़ेगी। तो इसको रोकने के लिए 1997 के बाद एक तरीका ईजाद किया गया जिसमें डेफिसिट फाइनेंसिंग को यूज किया गया, जिसके लिए आरबीआई ने एक उपक्रम निकाला जिसका नाम था W M A, ways and means advances. ये 1997 में शुरू हुआ, जिसको लाया गया आरबीआई एक्ट 1934 से, आरबीआई एक्ट 1934 से। और इसमें कहा गया आरबीआई के द्वारा स्टेट एंड सेंटर को कि आरबीआई इसमें वेज एंड मीन्स एडवांस में जो स्टेट्स हैं, स्टेट गवर्नमेंट है या सेंट्रल गवर्नमेंट है, इनको लोन्स देगा, लोन्स। और ये लोन क्या टेम्परेरी लोन होंगे जिनमें इंटरेस्ट लगेगा रेपो रेट के अनुसार, जो रेपो रेट होगी उसके अनुसार इंटरेस्ट लगेगा रेपो रेट के अनुसार। और 90 दिन में इन लोन को वापस करना होगा, 90 दिन की इनकी प्रोबेबिलिटी है, 90 दिन के अंदर इन लोन को स्टेट सेंटर को आरबीआई को वापस करना होगा। अगर 90 दिन में वापस नहीं करते हैं तो इसमें जो इंटरेस्ट लगेगा वो लगेगा रेपो प्लस 2%। ये शुरू किया गया था सिर्फ इसीलिए डब्ल्यू एम ए लिमिट। और ये डब्ल्यू एम ए लिमिट कौन डिसाइड करता है, तो डिसाइड करता है आरबीआई प्लस गवर्नमेंट, और पीरियोडिकली डिसाइड करते हैं कुछ समय के अंतराल में। इसका मेन कारण ये था कि डेफिसिट फाइनेंसिंग की जाए बिना इन्फ्लेशन को बढ़ाए हुए, इसलिए ये 1997 से डब्ल्यू एम ए स्कीम शुरू की गई थी। अब क्वेश्चन पे आते हैं, भारत में डेफिसिट फाइनेंसिंग किस लिए यूज की जाती है? रिडम्पशन ऑफ पब्लिक डेट नहीं, बिल्कुल नहीं। भुगतान शेष का समायोजन करने के लिए नहीं। विदेशी ऋण को कम करने के लिए नहीं। इकोनॉमिक डेवलपमेंट, क्योंकि जो एक्सपेंडिचर किया जाता है सरकार के द्वारा वो मेनली वेलफेयर स्टेट के हिसाब से किया जाता है और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए किया जाता है, और ऐसे में फिर डेफिसिट फाइनेंसिंग को यूज किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 पूछा गया है इंडस वैली सिविलाइजेशन के लिए। इंडस वैली सिविलाइजेशन, निम्नलिखित में से कौन से लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करते हैं? तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। उनके विशाल महल और मंदिर होते थे, वे देवी और देवताओं दोनों की पूजा करते थे, वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे गए रथों का प्रयोग करते थे। इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में आपने सबने पढ़ा है और आपको पता होगा कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में कोई विशाल महल और मंदिर नहीं थे, इनका मंदिरों का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। स्टेटमेंट वन गलत हो जाता है, वन को आप गलत करते हैं तो आपसे ऑप्शन निकल के आते हैं केवल दो और उपयुक्त कथनों में से कोई भी नहीं। वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे गए रथों का प्रयोग करते थे, बिल्कुल गलत है, ये ऑप्शन में भी नहीं है। दूसरा जो स्टेटमेंट है वो है वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। ये स्टेटमेंट ठीक है क्योंकि अगर हम देखें तो हड़प्पा सभ्यता में, इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमको मंदिरों के उदाहरण नहीं मिले हैं, कोई मंदिरों का उस, इस तरह का उदाहरण नहीं मिला है, लेकिन हमें ये पता लगता है कि वो मेल और फीमेल डेटीज की पूजा करते थे, क्योंकि मदर नेचर की एक मूर्ति मिली है मातृ देवी की, साथ ही एक शिव, जिसको शिवा कहा गया है, जो पाशुपति की मूर्ति मिली है, जिसमें चार पांच पशु एक सन्यासी के बगल में घूम रहे हैं, इस तरीके की मूर्ति मिली है। तो हमें यह पता लगता है कि वो मेल और फीमेल डिटीज दोनों की पूजा करते थे, लेकिन हमें कोई टेम्पल्स के उदाहरण नहीं मिले। तो इसका जो सही आंसर है वो है केवल दो। हड़प्पा मेनली किस लिए फेमस था? क्योंकि ब्रिक्स की सिटीज थी, ड्रेनेज सिस्टम बहुत अच्छा था, साथ ही दो मंजिला भी घर मिले कई जगह। इस तरह से इसका जो सही आंसर निकल के आएगा वो है केवल दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है चिकनगुनिया के बारे में। निम्नलिखित बीमारियों में से कौन सी टैटू बनवाने के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचारित हो सकती है? Which of the following disease can be transmitted from one person to another through tattooing? Tattoo बनाने का जब यूज किया जाता है तो उसमें नीडल यूज होती है, वो नीडल की वजह से टैटू, नीडल के द्वारा टैटू बनाया जाता है। और ये आपको पता होगा कि हेपेटाइटिस बी भी इस तरह की बीमारी जो फैल सकती है, H Y H I V AIDS भी इस तरह की बीमारी है जो इस तरह से चीज़ें फैल सकती है। लेकिन चिकनगुनिया, चिकनगुनिया काफ़ी न्यूज़ में भी रहा था उस समय 2012, 13 और 11 में भी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, काफ़ी ज़्यादा लोग संक्रमित हो रहे थे इस वजह से। चिकनगुनिया की हम बात करें तो चिकनगुनिया ये ऐसी बीमारी नहीं है जो टैटू के साथ संचारित होती है। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा केवल दो और तीन। ये क्वेश्चन पूछा गया था, उसका कारण था क्योंकि I I L developing vaccine for chikungunya, chikungunya की वैक्सीन डेवलप की गई थी उस समय 2012 की न्यूज़ थी, उस वजह से ये न्यूज़ में पूछा गया था। चिकनगुनिया की अगर हम बात करें, चिकनगुनिया होता है चिकनगुनिया वायरस के द्वारा, चिकवी बोलते हैं उसको, चिकनगुनिया वायरस के द्वारा फैलता है, जो कि वायरस फैलाया जाता है किसके द्वारा? मच्छरों के द्वारा, मॉस्किटोज के द्वारा, एडिस एडिप्टी जो मच्छर है उसके द्वारा फैलाया जाता है। और इसमें मेनली होता है फीवर और साथ में एक जॉइंट पेन, और जॉइंट पेन जो था काफी ज्यादा इसमें जॉइंट पेन होता है और दो से बारह दिन तक ये लगभग चलता है। हेडेक होता है, मसल पेन्स होता है, रैशेज हो जाते हैं। और ये जो मॉस्किटोज हैं ये जनरली बाइट करते हैं दिन के दौरान, दिन के दौरान काटते हैं। तो चिकनगुनिया इसलिए उस टाइम बीच में न्यूज में था, इस वजह से क्वेश्चन पूछा गया। तो इसका जो सही आंसर है चिकनगुनिया एक दूसरे से व्यक्ति दूसरे में संचारित होता है टैटू के दौरान। ये दो ऑप्शन है, हेपेटाइटिस बी और एच आई वी एड्स, जो कि दोनों ट्रांसमिटेड होते हैं, इसलिए इसका सही आंसर है वो है केवल दो तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन से कथन जैन सिद्धांत के अनुरूप है? Question number forty seven, which of the following statement is are applicable to Jain doctrine? कर्म को विनिष्ट करने का सुनिश्चित मार्ग तपश्चर्या है। प्रत्येक वस्तु में चाहे वह सूक्ष्मतम कण हो आत्मा होती है। तीसरे स्टेटमेंट में कर्म आत्मा का विनाशक है और अवश्य इसका अंत करना चाहिए। जैन कर्म थ्योरी की अगर हम बात करें जैन डॉक्ट्रिन में, तो उन्होंने कर्म थ्योरी दी है जैन डॉक्ट्रिन में, जिसमें कहा गया है कि हर व्यक्ति, हर वस्तु, एवरी ऑब्जेक्ट, चाहे वो छोटी से छोटी हो चाहे बड़ी से बड़ी हो, उसमें सब में एक सोल होती है, उसमें एक आत्मा होती है, बिल्कुल सही है। साथ ही उन्होंने कहा है कर्म क्या करता है, ये आत्मा को परतंत्र रखता है, दुखी रखता है, कर्म आत्मा को रोकता है, क्योंकि कर्म थ्योरी की उन्होंने बात की है, इवन आत्मा के ट्रांसमाइग्रेशन की उन्होंने बात की है, पुनर्जन्म की जैन थ्योरी में बात की गई है, जिसमें कहा गया है कि हमें कर्मों के द्वारा ही एक अलग जीवन मिलेगा, उसी के हिसाब से हमें कर्म करने पड़ेंगे। और ये कर्मों का जो पूरा संचलन है, ये जब तक खत्म नहीं होता, जब तक हमारे सारे कम, कर्म कंप्लीट नहीं होते, तब तक हमें मोक्ष की प्राप्ति, जिसको निर्वाण कहा गया या मोक्ष कहा गया, उसकी प्राप्ति नहीं हो सकती। तो इसीलिए इन्हें कहा गया कि कर्म को जो विनिष्ट करने का, कर्म को काटने का जो सबसे सुनिश्चित मार्ग है वो है तपश्चर्या, पीनेंस, तपस्या एक तरीके से। तो ये सही बात है, कर्म को विनिष्ट करना सुनिश्चित मार्ग तपश्चर्या, ये बिल्कुल जैन कथन का सिद्धांत है। तीसरा है कर्म is the bane of the soul and must be end, कर्म आत्मा का विनाशक है और अवश्य इसका अंत करना चाहिए, बिल्कुल सही कहा है इसमें कि कर्म जो सोल क्या है, सोल बाउंड करती है कर्म की वजह से, कर्म से आत्मा परतंत्र होती है और दुख दुखी होती है, और ऐसे में कर्म को खत्म करने से ही आत्मा को मुक्ति मिलेगी, ऐसा कहा गया है। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं जैन सिद्धांत के लेके। इसका जो सही आंसर निकल के आएगा वो है one two and three D. Next जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित में से कौन सा एक पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है। Which one of the following terms describes not only the physical space occupied by an organism but also its functional role. किसी ऑर्गेनिज्म का फिजिकल स्पेस और functional role in the community of organism, इसको क्या कहा जाता है? इसके लिए एक शब्द बोला गया है जिसमें एक है ecotone, ecological niche, habitat, home range. हम चारों शब्दों को एक बार देखते हैं। जो हैबिटाट होता है, जिसको आवास बोलते हैं, ये क्या होता है? ये होता है surrounding in which an animal lives. कोई ऑर्गेनिज्म किसी सराउंडिंग, कोई ऑर्गेनिज्म है, ये, ये इस जगह के आसपास रहता है, ये सराउंडिंग है इसकी यहाँ रहने की, इसको बोला जाता है हैबिटाट। और यही हैबिटाट बड़ा हो जाता है जब होम रेंज के रूप में, जिसमें उस ऑर्गेनिज्म का ना केवल रेजिडेंस, उसकी सराउंडिंग, प्लस साथ में उसका आसपास का मूवमेंट वाला एरिया जिसमें वो मूव करता है, an area in which an animal lives and moves on daily और पीरियोडिक बेसिस, मतलब डेली इस एरिया में घूमे या फिर महीने में दो बार या तीन बार, जो पीरियोडिक बेसिस होगा उनका, उस बेसिस पे घूमे, तो इसको हैबिटाट बोला जाता है, ये सॉरी होम रेंज बोला जाता है। तो ये होम हो गया एक्चुअली हैबिटाट, और ये हो गया होम रेंज, किस रेंज तक हो जाता है, तो हैबिटाट से बड़ा होता है हमेशा होम रेंज, ठीक है। तीसरा जो स्टेटमेंट है वो है, तीसरा जो है इकोटोन। इकोटोन क्या होता है? जो दो इकोसिस्टम होते हैं उनके बीच में जो जोन ऑफ ट्रांजिशन होता है, जोन ऑफ ट्रांजिशन, ये डेजर्ट इकोसिस्टम है, ये दूसरा इकोसिस्टम है। इसके बीच में ये वाला जो रीजन होता है जोन ऑफ ट्रांजिशन वाला, इसको बोला जाता है इकोटोन। और फोर्थ है पारिस्थितिकी कर्मता, इकोलॉजिकल निशे। इकोलॉजिकल निशे क्या होता है, ये इसमें किसी ऑर्गेनिज्म का यूनिक जो फंक्शनल रोल होता है, उसकी पोजीशन होती है उस हैबिटाट में, उस इकोसिस्टम में, उसको इकोलॉजिकल निशे कहा सकता है। जनरली क्या होता है, कई स्पीसीज होती हैं, आप देखो उनका हैबिटाट सेम होगा, एक ही जगह रह रहे होंगे, लेकिन उनके फंक्शंस डिफरेंट होंगे उस इकोलॉजिकल सिस्टम में, उस इकोलॉजिकल हैबिटाट में। तो ऐसे में उनके फंक्शन अलग अलग होते हैं। तो जो नीश रिक्वायरमेंट होती है, ये हैबिटाट नीश हो सकता है, फूड नीश हो सकता है, रिप्रोडक्टिव नीश अलग हो सकता है। तो किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो फिजिकल स्पेस होता है जिसमें उसके फंक्शनल रोल भी डिफाइन होते हैं, उसको बोला जाता है इकोलॉजिकल नीशे, पारिस्थितिकी कर्मता। तो निम्नलिखित में से कौन केवल जीव द्वारा ग्रहण के स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है, उसका सही आंसर है पारिस्थितिकी कर्मता, इकोलॉजिकल नीशे। और ये जानना काफी जरूरी होता है इकोलॉजिकल नीशे, क्योंकि अगर हम किसी स्पीसीज का, किसी प्रजाति का इकोलॉजिकल, इकोलॉजिकल नीशे जान लेते हैं तो उसका जो कंजर्वेशन है, उसका जो संरक्षण है, वो करना आसान हो जाता है। ऐसे में इकोलॉजिकल नीशे को जानना काफी जरूरी होता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है इकोलॉजिकल नीशे। क्वेश्चन नंबर 49 है, प्रकाश रासायनिक धूम का बनना किनके बीच अभिक्रिया का परिणाम होता है? Photochemical smog is a resultant of the reaction among. अब जो फोटोकेमिकल स्मोक होता है, इसको आप देख सकते हैं फोटोकेमिकल स्मोक। फोटोकेमिकल स्मोक कैसे बनता है? ये ब्राउनिश होता है, एक तो भूरे से रंग का होता है, ब्राउनिश ग्रे हेज होता है, और साथ ही ये सोलर यूवी रेडिएशन से, सोलर यूवी रेडिएशन जो पड़ती है एटमॉस्फेयर पे, और ये पॉल्यूटेंट के साथ जिसमें काफी हाइड्रोकार्बन होते हैं, एनओ2 होता है, बुलेट बीओसीज होते हैं, ओजोन होता है, पेरोक्सिल, पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट होता है, इन सबसे मिलके फो-, फोटोकेमिकल स्मोक बनता है। तो इसका जो सही आंसर निकल के आएगा वो है ए, NO2, ozone, peroxy, peroxy acetyl nitrate के बीच सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, NO2, O3 and peroxy nitrate in the presence of sunlight. इसमें आ गया ओजोन, ओ ऑक्सीजन, सॉरी ये गलत हो गया। CO, CO2, NO2 के बीच निम्न ताप पर ये भी नहीं होगा। NO2 के उच्च सांद्रण O3 और CO के बीच शाम के समय बिल्कुल नहीं होगा। इसका सही आंसर होगा वो है ये। और इसमें दो ही स्टेटमेंट है जिनमें आप कंफ्यूज हो सकते हैं, इनको आप गलत कर सकते हो हमेशा। ये दो ही स्टेटमेंट है जिनमें आपको कंफ्यूज किया जा सकता है, क्योंकि बात कर रहा है in the presence of sunlight, लेकिन इसमें कैच यही है कि ऑक्सीजन की जब बात की जा रही है, आप इसको काट सकते हैं। आंसर निकल के आएगा ये। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 50, ये है कंसिडर द फॉलोइंग मिनरल्स। निम्नलिखित खनिजों पर विचार करिए। तीन खनिजों के नाम दिए गए हैं, कैल्शियम, लोहा, sodium. Which of the minerals given above is are required by human body for the contraction of muscle? पेशियों के मानव शरीर में पेशियों के संकुचन के लिए इनमें से किन खनिजों की आवश्यकता होती है?
इनके ऑप्शंस दिए गए। अगर हम बात करें मसल कॉन्ट्रैक्शन की, पेशियों का जो संकुचन होता है मसल कॉन्ट्रैक्शन, ये मसल कॉन्ट्रैक्शन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है tightening of muscle, tightening, shortening या लेंथ बढ़ जाना मसल की, लेंथनिंग ऑफ मसल। जब हम कोई एक्टिविटी करते हैं, चाहे वो वॉकिंग हो गया, रनिंग हो गया, वेट लिफ्टिंग हो गया, वेट लिफ्टिंग जिम में नहीं कहीं भी वेट लिफ्टिंग हो गया, तो इन एक्टिविटीज में हमारी जो मसल्स होती हैं वो अपने आप में कॉन्ट्रैक्ट होती हैं और फिर रिलैक्स होती हैं, संकुचित भी होती हैं और फिर रिलैक्स भी होती हैं। तो इन रिलैक्सेशन और संकुचन के लिए कुछ मिनरल्स की आवश्यकता भी होती है जिनकी वजह से ये पॉसिबल हो पाता है। अब जैसे अगर हम बात करें, और ये मसल कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होना क्यों जरूरी है? ये जरूरी है इसलिए क्योंकि ये स्टेबिलिटी लाती है अपने जॉइंट्स में। जैसे हम स्क्वाट्स की बात करें, स्क्वाट्स जो कि जिम में आपको पता हो, नॉर्मली आप किसी ऐसे वजन वाले डब्बे को उठाने वाले हैं जो नीचे रखा हुआ है और वो काफी ज्यादा भारी नहीं है, लेकिन उसके लिए आपको दोबारा से आपकी जो थाई की मसल्स हैं, पैरों की मसल्स हैं, उनको टाइट होना होगा और जो आर्म्स मसल है उनमें वजन लाना होगा। तो ये स्टेबिलिटी लाता है कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, इसीलिए मसल कॉन्ट्रैक्ट होती हैं फिर रिलैक्स होती हैं। तो ये कनेक्टिंग टिश्यूज को जो उनको स्टेबिलिटी देता है, साथ में हीट प्रोड्यूस करता है जो कि बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रहे और जो बॉडी का पोस्चर है उसको मेंटेन रखा जाता है कॉन्ट्रैक्शन और इसके द्वारा। इसमें एक फाइबर होता है जो मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन का काम करता है, ये है मायोसिन, जो काफी इंपॉर्टेंट होता है। मिनरल्स की अगर हम बात करें तो इसमें कौन कौन से मिनरल्स की जरूरत पड़ती है, तो इसमें काफी मिनरल्स की जरूरत पड़ती है। एक होता है कैल्शियम जिसकी हमको जरूरत पड़ती है, ये कॉन्ट्रैक्शन के लिए काफी जरूरी मिनरल्स है। दूसरा जो मिनरल है वो है, अगर हम इसमें बात करें आयरन की, तो आयरन जरूरी होता है, मसल सेल्स में एनर्जी प्रोड्यूस करता है, एनर्जी प्रोडक्शन का काम करता है ये मसल सेल्स के लिए। तीसरा है सोडियम। सोडियम की बात करें तो मसल कॉन्ट्रैक्शन में ये बैलेंस करता है किसको, पोटेशियम को बैलेंस करता है, पोटेशियम को, और कंट्रोल करता है बॉडी के फ्लूइड बैलेंस को। तो ये तीनों ही इसका सही आंसर है। इसके अलावा जो जरूरत होता है वो है मैग्नीशियम, उसके अलावा जो चाहिए होता है वो है पोटेशियम। पोटेशियम की बात करें तो ये इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिकल जो इंपल्स होते हैं उनको ट्रांसमिट करता है। साथ ही ये मैग्नीशियम जो होता है ये है कैल्शियम ब्रोकर, कैल्शियम को ब्लॉक करता है, ब्लॉकर, क्योंकि जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है तो अब कॉन्ट्रैक्शन में तो मैग्नीशियम की जरूरत नहीं है, लेकिन जब मसल रिलैक्स होगी कॉन्ट्रैक्शन के बाद, संकुचन के बाद जब मसल, मसल रिलैक्स होगी, उसके लिए मैग्नीशियम चाहिए होगा हमको। तो ऐसे में कैल्शियम भी जरूरी है, आयरन भी जरूरी है और सोडियम भी जरूरी है। इसका जो सही आंसर निकल के आएगा वो है D, one two and three. इस तरह से आज की हमारी चर्चा इसकी समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट SESSION में बहुत जल्दी ही। तब तक के लिए तैयारी करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Unlock GS Academy को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you very much.